दोस्तों, आज मैं आप सबको बचे हुए इडली से बहुत ही बढ़िया टेस्टी नाश्ता बना के बताऊंगी। तो ये इडली थोड़ा सा ज़्यादा बन गया था और ये ठंडा हो गया है, बच गया है, तो इसका हम नाश्ता बना लेते हैं। तो इस तरीके से हम इडली को छः टुकड़ों में काट लेते हैं। आप चाहे तो चार टुकड़ों में भी काट सकते हैं, नहीं तो इस तरीके से छः टुकड़ों में काट लीजिए। तो हम सारे इडली को छः टुकड़ों में काट के तैयार कर लेते हैं। इडली को मैं काट के तैयार कर ली। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैं कढ़ाई रखी हूँ गर्म होने के लिए। तो इसमें एक बड़े चम्मच हम तेल डाल देंगे। तेल को थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। तेल गर्म हो गया है तो अब मैं इसमें थोड़े से लहसुन काट के रखी हूँ, एक हरा मिर्च और करी पत्ता और प्याज, ये सबको एक ही साथ डाल देते हैं और एक दो मिनट के लिए भूनेंगे ताकि लहसुन और प्याज का कच्चापन दूर हो जाए और ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो हम एक दो मिनट के लिए भून लेते हैं। प्याज और लहसुन हमारा सॉफ्ट हो गया है तो अब मैं इसमें आधा शिमला मिर्च काट के रखी हूँ, इसको भी डाल देती हूँ और एक मिनट के लिए इसको भी हम प्याज और लहसुन के साथ सौटे कर लेंगे। अब मैं इसमें टमाटर डाल रही हूँ। एक छोटे साइज़ के टमाटर को मैं काट के रखी हूँ, इसको भी डाल देती हूँ और थोड़ी देर के लिए टमाटर को भी हम सॉफ्ट होने देते हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल लेती हूँ, एक चौथाई चम्मच जितना, और एक चौथाई चम्मच हम हल्दी पाउडर भी डालेंगे और इसी के साथ आधा चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर डाल लेते हैं। सबको अच्छे से मिला लेते हैं। अभी हम नमक थोड़ा कम ही डाले हैं क्योंकि हम इसमें सॉस यूज़ करेंगे, तो सारे सॉसेस में नमक होता है, इसलिए थोड़ा सा कम नमक डाली हूँ। अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें थोड़े से गरम मसाला पाउडर डाल दिए हैं और इसी के साथ थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाल देते हैं और फिर से हम मसाले को अच्छे से भून लेते हैं एक मिनट के लिए। एक कटोरी ले लिए हैं, इसमें हम दो चम्मच जितना रेड चिल्ली सॉस डाल रहे हैं। इसी के साथ दो चम्मच जितना ग्रीन चिल्ली सॉस लेंगे और एक चम्मच सोया सॉस लेंगे और इसी के साथ हम दो चम्मच टमाटो केचप लेंगे और सारे सॉसेस को अच्छे से हम मिला लेते हैं। सारे सॉसेस को मैं अच्छे से मिला ली। तो अब हम फिर से गैस की तरफ चलते हैं और ये मसाले वाला जो कढ़ाई है इसमें हम अपना सॉस डाल देते हैं और अच्छे से मसाले के साथ हम सॉस को मिला लेते हैं। अभी हम गैस का फ्लेम कम कर दिए थे तो अभी हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं और अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो कटोरी में थोड़ा सा सॉस लगा हुआ है, इसी में मैं पानी डाल के और इसमें डाल देती हूँ। अच्छे से मिला के और इसमें हम एक उबाल आने देंगे।
बढ़िया सा उबाल आ गया है इसमें। तो अब हम इसमें इडली जो काट के रखे हुए हैं, इसको डाल लेंगे और इडली को अच्छे से मिला लेते हैं सॉसेस के साथ। अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें थोड़े से मैगी का मैजिक मसाला डाल देते हैं। इससे स्वाद बहुत बढ़ जाएगा और इसी के साथ एक मुट्ठी जितना धनिया पत्ता डाल लेते हैं और बढ़िया से मिला लेते हैं। गैस बंद कर देंगे और इसको गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। दोस्तों, हमारा इडली का बहुत ही टेस्टी नाश्ता बन के तैयार है। आप देख सकते हैं, देखने में जितना बढ़िया लग रहा है ना, इससे कहीं ज़्यादा बढ़िया खाने में ही होता है। अगर आप इडली बनाते हैं और थोड़ा ज़्यादा बन जाता है, बच जाता है तो इस तरीके से आप इडली का नाश्ता बना लीजिए। इसे बच्चे बड़े सब तुरंत चट कर जाएँगे। तो ये देख रहे हैं, बहुत बढ़िया बना है। तो इसको मैं सर्व कर रही हूँ और आप लोग को वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.